दोस्तों नमस्कार। दोस्तों, मैं अपने घर के छत के ऊपर इस बरसात के मौसम में कुछ सब्जियों के बीज वगैरह रोपण किया है, जिससे कि बहुत ही छोटे-छोटे कुछ पौधे निकले हैं, जिसका वीडियो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। तो आइए चलिए वीडियो देखते हैं। दोस्तों, यह भिंडी का पौधा है, जो कि मैंने अगस्त के सात तारीख को भिंडी का बीज रोपण किया था, जिससे कि अब इतने छोटे-छोटे पौधे निकल चुके हैं। बहुत ही सुंदर सुंदर पौधा है भिंडी का पौधा। आप देख सकते हैं ये फल और सब्जियों के टोकरी में हमने लगाया है। इसमें घर का ही किचन वेस्ट खाद दिया है और मिट्टी में नीम की फली और जामुन का बीज तोड़कर उसे सुखाकर मिट्टी में दिया है। दोस्तों, यह भी भिंडी का पौधा है, जिसे हमने अगस्त महीने के एक तारीख को बीज रोपण किया था और पंद्रह सत्रह दिन के बाद अब यह भिंडी का पौधा कुछ इस तरह से बड़ा हुआ है और आप देख सकते हैं कितना हरा भरा भिंडी का पौधा, कितना ज़बरदस्त। ये भी छोटे ग्रो बैग में हमने लगाया है भिंडी का पौधा। इसमें भी हमने जामुन का बीज सुखाकर दिया है ताकि मिट्टी में कीड़ा ना लगे और नीम की फली भी दिया है मिट्टी में। दोस्तों, आप भी अपने घर में छत के ऊपर थोड़ा जगह हो तो इस तरह से भिंडी का रोपण कर सकते हैं, भिंडी का बीज लगा सकते हैं।
दोस्तों, यह है लोभिया। इसे बोरबोटी भी कहते हैं। देखिए कितना हरा भरा पौधा, कितना सुंदर पौधा। ये लगाए हुए एक हफ्ता हुआ है। ये भी फलों के टोकरी में हमने लगाया है, जो मार्केट से आपको मिल जाएगा। दोस्तों, ये भी है लोभिया, जो हमने अगस्त महीने के एक तारीख को लोभिया का बीज रोपण किया था। अब इतने बड़े बड़े हो गए हैं ये पौधे। कितना हरा भरा दिख रहा है, कितना सुंदर दिख रहा है पौधा। इसमें भी हमने जामुन का बीज दिया है, जो कि जिससे कि मिट्टी में कीड़ा ना लगे और पौधे भी सुंदर रहे। दोस्तों, ये हमने बहुत ही कम मिट्टी में लगाया है लोभिया। दोस्तों, वीडियो अगर अच्छा लगता है तो लाइक कीजिएगा, व्हाट्सएप, फेसबुक के माध्यम से अपने दोस्तों को शेयर भी कीजिएगा। और अगर आप मेरे इस चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब भी कीजिएगा। जो नीचे लाल रंग का सब्सक्राइब का बटन है वो एक बार ज़रूर दबाइएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।